अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं doctor Saad and welcome to farming protocol. Viewers, winter management जो है प्रैक्टिकली फार्म के ऊपर मैं इंशाल्लाह आज उसका डेमो आपको दूंगा और उसके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके साथ शेयर करूंगा। प्रैक्टिकली मैंने ये देखा है कि तकरीबन बातें तो बहुत सारे लोग बताते हैं, लेकिन जो है प्रैक्टिकली फार्म के ऊपर जो है वो लोग कम बताते हैं। तो इंशाल्लाह ये दोनों साइडों पे फ्लॉक है। मेरे जो पिछले सब्सक्राइबर्स हैं उनको थोड़ा आइडिया होगा इस फार्म का, लेकिन जो मेरे नए सब्सक्राइबर हैं उनके लिए थोड़ी जो है ना रिलेटेड मैं इन्फॉर्मेशन जो है वो दोबारा शेयर कर रहा हूँ। तो होप सो आपके लिए जो है वीडियो बहुत हेल्पफुल होगी। तो नए व्यूअर्स जो नए वीडियो पर हैं लाजमी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दूसरे भाइयों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि जो है वो ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो सके कि जो इस काम को शुरू करना चाह रहे हैं या ऑलरेडी जो बंदे इस काम में इन्वॉल्व हैं। तो चले आइए प्रॉपर जो है वो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा तो व्यूअर्स ये जो आप देख रहे हैं दोनों साइडों पर फ्लॉक है। एक साइड पर तकरीबन पचपन सौ जो है वो चूज़ा है और दूसरी साइड पर तकरीबन चार हज़ार है। ये जो अभी आप देख रहे हैं ये Winter Management के लिए, क्योंकि सर्दी चूज़ों का ना लगे तो इन्होंने छोटी छोटी जो है ना वो पार्टीशन की हैं। और इसके आगे पहले तो आप नीचे देख सकते हैं कि ये जो तकरीबन बोरे जिसे आप कहते हैं ना उसको खोल के उन्होंने एक पार्टीशन बनाई है। और ऊपर जैसा कि आप वीडियो में देख रहे थे कि शापर जो है उसके साथ उसको कवर किया है ताकि सर्दी जो है ना उसका अटैक कम से कम हो। अब ये दूसरी पार्टीशन जो अभी आपने देखी थी इसमें चार हज़ार चूज़ा है, ये उससे पाँच दिन लेट था इसलिए उन दोनों को सेपरेट करके रखा है। चूज़े के स्टार्टिंग में जो आपने मैनेजमेंट सारी करनी है, आप देख सकते हैं कि अभी सिर्फ वाटर के जो गैलन है वो लगे हैं और फीड जो है नीचे शापरों पर डाली हुई है ताकि चूज़े को पता लग सके कि मैंने कहाँ से खाना है। अगर आप शुरू में ही बर्तन रख देंगे बड़े बड़े तो चूज़े को बिल्कुल पता नहीं चलेगा और दूसरा चूज़े का मुँह भी नहीं पहुँचेगा कि वो वहाँ से फीड खा सके। तो ये आप मैनेजमेंट देखें। अब साइडों पे हमारे जो इस फार्म के कवर किए हैं वो आप देख सकते हैं कि जालियों के साइडों पर एक तो पल्ला लगा के सारा कवर किया है और दूसरा उसके ऊपर एक और तरपाल डाली हुई है ताकि जो है बिल्कुल भी किसी किस्म की सर्दी का चांस जो है वो ना रहे। और इसके एडिशनल ये जो शापर लगाया हुआ है इसका यही काम है कि जो है छोटी सी एक पार्टीशन करके एक छोटा सा रूम बना के आप कह लें कि जिसमें कि जिसमें हीट जो है वो ज़्यादा प्रोड्यूस हो सके। अभी जो है वो अंगीठी नहीं जलाई क्योंकि सर्दियों में आपको पता है कि गैस पर या लकड़ी पर अंगीठी जो है वो फार्म में जलाते हैं अगर आपका टेम्परेचर फिर भी कंट्रोल ना हो रहा हो। इस फार्म में टेम्परेचर सेंसर भी लगा है लेकिन अंगीठी अभी जलाने की जो है वो ज़रूरत नहीं है। तो अभी मैं आपको जो है वो इसके अंदर जाकर ये सारी दिखाता हूँ कि आपने छोटे चूज़े को स्टार्टिंग में फ़ीड कैसे शापरों पर डालनी है, कौन से शापर यूज़ करने हैं या ट्रेज़ आपने यूज़ करनी है, कैसे कैसे आपने जो है उनको एक जो प्रॉपर फीड का जो जिसे आप कहते हैं कि गैलन है उस पर लेके आ रहा है। अच्छा तो मैं अब अंदर आ गया हूँ व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है ये शॉपर हैं और साथ इनके जो है वो ट्रेज़ भी इन्होंने यूज़ की हुई हैं, छोटी प्लास्टिक की ट्रेज़ हैं। और ट्रेज़ को लाजमी आपने दो बार इस्तेमाल करना है जब आपने नेक्स्ट फ्लॉक पे आपने इस्तेमाल करना है। ये अब आप देख सकते हैं कि चूज़ा तकरीबन तीन से चार दिन का चूज़ा है ये वाला। और ये शापर जो आप देख सक देख रहे हैं ना नीचे, इन शापरों के ऊपर फीड है और साथ ये जो ट्रेज़ आप देख रहे हैं जिनके ऊपर चूज़े बैठे हुए हैं, इन ट्रेज़ के अंदर भी फीड है। और शुरू में आपने चौबीस घंटे फीड ऑफर करनी है। और पानी अभी आप देखें तो पानी के अंदर हमने मेडिसिन ऐड की है जो कि जर्दी को घोलती है।
जो नया चूज़ा है उसकी जर्दी जो है उसको हल करने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये भी इटसेल्फ जो है वो एक बीमारी की वजह बन सकती है। तो अभी आप देखें कि शापर कंप्लीट कवर है, हमने रात के वक्त जो है ये ज़्यादा करते हैं और साइडों पे आप जालियाँ भी देखें कि वो भी बिल्कुल कवर की हुई हैं। जो यहाँ पर शापर लगाया वो भी एक बिल्कुल रूम प्रोवाइड किया हुआ है कि जिसमें टेम्परेचर जो है ना उसका कंट्रोल कर सकें। अगर आपने टेम्परेचर कंट्रोल कर लिया तो समझें कि आपने जो है वो एक किसी किस्म का बीमारी या कोई ऐसा हमला जो है वो बहुत उसके चांस कम हो जाते हैं। अगर आपने बेसिक जो है सर्दियों में ये आपका रूल है कि 80 टू 90 परसेंट जो है वो आपका चांस जो है वो कम हो जाता है। ये अभी आप देख सकते हैं कि दोनों साइडों पर चूज़े हैं, वो अगली साइड पर भी पचपन सौ वाला फ्लॉक है और इधर जो है ये चार हज़ार वाला है। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह इनकी मज़ीद मैनेजमेंट के इनको कैसे कैसे हमने आगे लेकर जाना है, कैसे आगे संभालना है, तो इंशाल्लाह उस सारी की वीडियोस जो है वो स्टेप बाय स्टेप अपलोड की जाएंगी, तो चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। अभी जो मैंने आपको समझा रहा था ये Winter Management, अभी टेम्परेचर सेंसर आप चेक करें 35 डिग्री टेम्परेचर, जो कि मैं आपको बातों में बताता हूँ तो ये बातें नहीं है सिर्फ। अब 35 हमने मेंटेन किया हुआ है इस फार्म के अंदर। अब आप इस पानी की देख लें और इसके साथ फीड का। बाकी वैक्सीनेशन जो है इसका मैं आपको बता दूं कि पाँचवें दिन पर हमने पहली वैक्सीनेशन जो है वो करनी है, एन डी आई बी की मिक्स वैक्सीनेशन। और वैक्सीनेशन कैसे करनी है, कैसा स्केड्यूल है, इंशाल्लाह वो सारा की डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। वैसे हम आपको बता दें कि हम दूध के अंदर जो है ना ये वैक्सीनेशन जो है वो प्रोवाइड करते हैं, इनको दूध के अंदर जो है ना ये वैक्सीनेशन देते हैं। और ये जो साइडों पर आप देख रहे हैं खाने बने हैं, ये बड़ी मुर्गी के लिए है कि जब बड़ी मुर्गी फार्म के अंदर थी तो वो अंडे जो है वो इन सारे जो शेल्स बने हैं इनके अंदर देती हैं। बाकी ये आपने जो हमने लाइट जलाई है, तकरीबन शाम का टाइम हो रहा है, तो अभी जो है ये लाइट जला दी है ताकि जो है चूज़ा, छोटा चूज़ा जो है वो डर जाता है। तो अभी आप ये देख लें कि दोनों पार्टीशन जो है ना एक साइडों पे है, तो हमने इनको अलहदा अलहदा किया है सिर्फ इस वजह से कि इनका जो है ये पाँच सात दिन का फ़र्क था, तो चूज़ा जो बड़ा जो है वो छोटे को मारे ना या उसको नीचे ना दे दे, तो इसलिए ये सारी जो है ना पार्टीशन की थी। तो आज की वीडियो में ये आपके लिए एक डेमो था कि सर्दियों में जो है वो किस तरह आपने पर्दे लगा के साइडों पर, अगर आप अंगीठी नहीं चला रहे तो कैसे जो है वो आपने Winter Management करनी है, कैसे आपने टेम्परेचर कंट्रोल करना है। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की जो वीडियो है फार्म पर आप लोगों के लिए आप बनाई है, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को पसंद आई होगी। लाजमी लोगों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा, लाजमी वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो इंशाल्लाह ऐसे ही मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो भाई Golden Misri का या Astralorp का या देसी Farming करना चाहते हैं उनके लिए वीडियोस जो है वो लेकर आते रहेंगे। अपनी दुआओं में हमेशा याद रखिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपके लिए इंशाल्लाह ये सारी टॉपिक्स जो है वो शेयर करेंगे। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।